नमस्कार दोस्तों आज टाइम है संडे का और इससे पहले मेरे घरवाले अवाज लगाएं चलिए बनाते हैं कुछ क्रीमी और चीजी सैंड्विच इस सैंड्विच को बनाने के लिए हमने यहां पे एक मीडियम साइज प्याज कट करके रख लिए है एक छोटी गाजर कट करके रख लिए है एक छोटी सिमला मिर्च एक छोटा टमाटर एक मीडियम साइज खीरा हमने यहां पे कट कर लिया है यहां मैंने अधर रख लिए है जो कि बिल्कुल उप्शनल है साथ ही मैंने यहां पर थोड़ी सी ग्रीन चिली ले रखी है यह देखिए हमारी सबजें अच्छे से इसमें मिक्स हो गई है यहां मैं फनी फूड्स का मियोनीज यूज कर रही हूँ अब मैं इसे इसमें एड करूगी अब मैं इसमें एड करूँगी थोड़ा सा ब्लेक पेपर थोड़ा सा टोमेटो सॉस सॉल्ट अकॉर्टिंग टेस्ट हाफ टीस्पून से भी कम रेड चिली यहां मेरे पास दो क्यूब चीज है अब मैं इन्हें भी इसमें ग्रेट करके एड कर दूँगी इसमें मैं एड करूँगी थोड़ी ओरिगेनो सीजनिंग चलिए अब अपने इस मिक्षर को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यह देखिए हमारा मिक्षर कितने अच्छे से बनके रेडी हो गया और कितना कलरफुल है यह बहुत हेल्दी विय है क्योंकि इसमें आपने कितनी सारी वेजटेबल डाली है आप इसे अपनी स्विक्षा उसार चाहे तो क्याबज आड़ कर सकते हैं या फिर और कोई पूट जो आप पसंद करते हैं वो भी आड़ कर सकते हैं चलिए अब इसका सैंविच बनाते हैं यहां पर मैंने एक ब्रेड ले ली है अब इस मिक्षे को हम अच्छे से अपने ब्रेट पर स्प्रेड कर लेंगे आप चाहे तो आप स्लाइस चीज भी एड़ कर सकते हैं अगर आप ज़्यादा चीज खाना पसंद करते हैं तो इस तरह से अपने सारे ब्रेड पर इसको अच्छे से लगा लेंगे यहां मैंने अपने सैंविच मेकर को हीट होने के लिए रख दिया है यह हमारा मेकर अच्छी तरीके से हीट हो गया है अब हम इसमें अपने सैंविच को अच्छे से प्लेस कर देंगे अब हम उपने मेकर को बंद करतेंगे ताकि ये अच्छे से बेख हो जाए ये देखे हमारा सैंडविच कितने अच्छे से बन के रेडी हो गया है कितने अच्छा गोडन ब्राउन हो गया है अब हम करेंगे इसके प्लेटेंग देखे हमारा टेस्टी ब्रेक्फस्ट बनके रेडी हो गया है आप चाहे तो इसे सॉस के साथ भी खा सकते हैं और चाहे तो प्लेन भी खा सकते हैं क्योंकि हमने इसमें पहले से सॉस एड़ कर रखा है हेलो फ्रैंक्स मैं अनू इस सेंड्विश में आप अपने मन पसंद के कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं इसे और भी ज्यादा चीजी बनाने के लिए चीज स्लाइस में डाल सकते हैं अगर आपके पास सेंड्विश मेकम मसीन नहीं है तो आप इसे तावे पे भी दोनों सा स्लो फ्लेम में सेख करके कुक कर सकते हैं अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा जाद ज्यादा शेयर और सब्सक्राइब करिएगा नमस्कार